राशि मेष ओवरव्यू।
आज आपको थोड़ा बुरा लगेगा क्योंकि आप अपने परिवारजनों के साथ किसी यात्रा पर नहीं जा पाएंगे। अगर आप जाएंगे भी तो आपके मार्ग में कुछ अड़चने आ सकती हैं, लेकिन आप इन छोटी मोटी मुश्किलों को आसानी से सुलझा लेंगे।
राशि मेष रोमांस।
अपने साथी के साथ रोमांस का मजा लेने के लिए छोटी छोटी बातों पर शिकायत करने से बचना होगा। ऐसा करने से आप में सकारात्मक दृष्टिकोण का विकास होगा व आपका साथी आपके साथ सुरक्षित महसूस करेगा। समय रहते ऐसा करने से भविष्य के लिए आपके संबंधों की नींव मजबूत हो जाएगी।
राशि मेष करियर।
नवीन काम के साथ ढेर सारे उत्तरदायित्व भी सामने आएंगे। आपको संस्थान के प्रतिमान के साथ चलने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी। संस्थान के किसी तकनीकी काम में आपकी प्रतिभा का परिचय मिलेगा। यदि कड़ी मेहनत से काम करेंगे तो आप एक विजेता के रूप में उभरेंगे।
राशि मेष फाइनेंस।
जो कपड़ा या हस्तशिल्प संबंधित काम करते हैं वे अपने काम व आय में एक विकास देखेंगे। हाथ से बनी चीजों में इस समय एक उछाल देखने को मिलेगा जो आपके व्यापार में दिखेगा। इस बात का ध्यान रखें कि आप अपने हस्तशिल्प का प्रचार अच्छी तरह से करें, इससे आपको अत्यधिक मुनाफा होगा।
राशि मेष हेल्थ।
आज आपकी मानसिक और शारीरिक क्षमता उच्च स्तर पर बनी रहेगी। आज आप बाहर जाकर कुछ अलग करेंगे। हो सकता है आप कोई नया व्यायाम या नया खेल खेलें। आप वही काम करें जिसमें आपको खुशी मिले। अगर आप कोई आरामदायक काम करना चाहते हैं तो योग करें या फिर अपने दोस्तों के साथ क्रिकेट खेलें। ये सब करने से आपको अच्छा लगेगा।
राशि वृष ओवरव्यू।
याद है कि आपने अपने घर के आसपास कुछ परिवर्तन करने की सोची थी? घर पर शांति का माहौल है, इसलिए आप आराम से कोई भी परिवर्तन कर सकते हैं। अगर आपको मदद की जरूरत है तो अपने परिजनों से मदद मांगने में न हिचकिचाएं। दिन के अंत तक अपने अधूरे कामों को निपटा लें।
राशि वृष रोमांस।
आज की शाम अपने जीवन साथी के साथ घर में ना बिताकर बाहर निकलकर कुछ मनोरंजन जैसे कि फिल्म या नृत्य देखने जाएं, जिससे नीरसता खत्म हो जाएगी और आपको फिर से बात करने का अवसर मिलेगा।
राशि वृष करियर।
आज आपका सौभाग्य आपके साथ होगा और आप पाएंगे कि आप अपने सभी लक्ष्यों को, चाहे वो कितने भी कठिन क्यों न हो, आसानी से प्राप्त कर पाएंगे। अपने सपनों को पाने के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज है दृढ़ इच्छा शक्ति। आप अपनी ऊर्जा शक्ति को एकत्रित कर पाएंगे। इससे आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर पाएंगे। आज आप आसमान को छू लेंगे।
राशि वृष फाइनेंस,
संभावना है कि किसी विदेशी से आपकी साझेदारी हो जाए या किसी विदेशी संस्था में आप निवेश करें। हालांकि यह फायदेमंद दिख रहा होगा, पर समझदारी इसी में है कि अभी थोड़ा इंतजार कर लें। यह काम अभी शुरू हुआ तो शायद यह उतना फायदेमंद न साबित हो। सो इस काम को कुछ दिन के लिए टाल दें। आपको लगेगा कि आपने समझदारी का काम किया।
राशि वृष हेल्थ,
सिर दर्द से सावधान रहें। ज्यादा तनाव, थकावट, बड़ी रुकावटें हो सकती हैं। इसलिए आपको आराम के लिए योग और श्वास संबंधी इसलिए आपको आराम के लिए योग और श्वास संबंधी व्यायाम करने होंगे, क्योंकि इसी से आप शांत और हल्का महसूस करेंगे।
राशि मिथुन ओवरव्यू,
आज आपको अपने कार्यालय और घर पर नाजुक मुद्दों को सुलझाने के लिए अपनी चतुराई और समझ का इस्तेमाल करना होगा। ध्यान रहे कि औरों को बहस करते देख आप भी शुरू न हो जाएं। अगर कोई आपके साथ गलत व्यवहार करे भी तो आप नम्रता से अपनी बात कहें और फिर वहां से निकल लें। सब कुछ ठीक हो जाएगा।
राशि मिथुन रोमांस,
आज आप अपने पक्के व पुराने दोस्त से किसी ऐसी जगह मिल सकते हैं जिसके बारे में आपने सोचा ना हो। उसके साथ रिश्ते को लेकर आप सोचते रहे हैं। आज रिश्ते को आगे बढ़ाने का अच्छा मौका है। जो लोग पहले किसी रिश्ते से जुड़े हैं वे आज अपने पार्टनर के लिए समय निकाल पाएंगे। अपने प्यार और जज्बातों को उभरने दें।
राशि मिथुन करियर,
अगर आप अपने किसी काम के परिणाम को लेकर चिंतित हैं तो आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है। सब कुछ ठीक होगा और आपको ये एहसास होगा कि आप बिना किसी बात के ही तनाव ले रहे थे।
राशि मिथुन फाइनेंस,
आप पर आर्थिक दबाव चाहे जैसा हो, आप अपनी क्षमता से उन दबावों को झेल जाएंगे। बस आप अपना लक्ष्य निर्धारित कीजिए, उसके लिए एक ठोस योजना बनाइए, उस योजना पर काम कीजिए। देखिए, आप सामने आई एक एक आर्थिक चुनौती का जमकर सामना करते हुए अपने लक्ष्य को छू लेंगे।
राशि मिथुन हेल्थ,
आज आप पाएंगे कि पुरानी चोटों और दर्द को ठीक करने के लिए आप तरह तरह के इलाज अपनाएंगे। आप सोचते हैं कि ये इलाज आपके लिए फायदेमंद होंगे, मगर इनका परिणाम वैसा नहीं होगा जैसा आपने सोचा था। सभी तरह के इलाज की छानबीन कीजिए, मगर ध्यान रहे सबसे पहले आप किसी पेशेवर की सलाह लें।
राशि कर्क ओवरव्यू,
आज आप किसी ऐसी गतिविधि में भाग ले सकते हैं जो आध्यात्म से वास्ता रखती है। इससे आपको खुशी व संतुष्टि मिलेगी। इससे आपका सही मार्गदर्शन हो सकेगा, इसलिए इसका पूरा लाभ उठाएं। अगर आपकी इच्छा हो तो आप किसी तीर्थ यात्रा पर भी जा सकते हैं।
राशि कर्क रोमांस,
आज शादी का निर्णय हो सकता है। पिछले दिनों से इस बारे में चली आ रही असमंजस की स्थिति आज खत्म हो जाएगी। सूरत पर न जाएं, वो ठग सकती है।
देखने में उतना सुंदर ना होते हुए भी हर तरीके से अच्छा और दिलदार व्यक्ति आपका पसंदीदा पार्टनर बन सकता है। ये आपके लिए सर्वथा अनुकूल भी होगा।
राशि कर्क करियर।
अगर आपको अपने काम में उपलब्धियों के लिए प्रशंसा मिले तो आपको अपने कार्यालय और उसके बाहर हो रही प्रतिस्पर्धा से सावधान रहना चाहिए। आपके विरोधी आप पर झूठा इल्जाम लगा सकते हैं, इसलिए किसी से भी कोई बात ना करें। आपके विरोधी सक्रिय हैं, लेकिन आप उनसे निपटना जानते हैं।
राशि कर्क फाइनेंस।
पैसा कमाने के साथ साथ अपने करियर में ऊंचा उठना भी आपके दिमाग में है। आप अपने काम और व्यवसाय दोनों में ही एकदम सही दिशा में बढ़ रहे हैं। छोटी मोटी अड़चनों से घबराएं नहीं, ये तो आती जाती रहेंगी।
राशि कर्क हेल्थ।
आज आपको महसूस होगा कि आपके दोस्त और घर वाले आपके स्वास्थ्य की चिंता करते हैं और आपको स्वस्थ जीवन शैली अपनाने में मदद करेंगे। आप हर काम में अकेला महसूस नहीं करेंगे। आपके साथ हमेशा आपका कोई साथी होगा जो आपको किसी कार्य में अकेला महसूस नहीं होने देगा।
राशि सिंह ओवरव्यू।
अगर आज आपको मदद की जरूरत पड़ी तो आज आपके मित्र व रिश्तेदार पीछे नहीं हटेंगे। आज अपनों के सहयोग से आप अपनी समस्या आसानी से हल कर लेंगे। ये समय उनको ये बताने का भी है कि उनका सहयोग आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है। अपना प्यार जताने में बिल्कुल संकोच ना करें।
राशि सिंह रोमांस।
अपने परिवार की ओर से आपके पार्टनर के लिए रजामंदी की बात सुनकर आज आप बहुत खुश होंगे। ये हैरत भरी राहत आपके भविष्य को बहुत ज्यादा सहूलियत देगी, खासकर वे जिनके लिए उनके परिवार वालों ने नया पार्टनर खोजा है। उनके चुनाव से आप खुश रहेंगे। आप शादी और उससे संबंधित अन्य रस्मों के लिए अपने परिवार वालों के सहयोग से तैयारी शुरू कर सकते हैं।
राशि सिंह करियर।
आज शायद आप अपने किसी नजदीकी से बहस में पड़ जाएं। अपना संतुलन बनाए रखने की कोशिश करें, क्योंकि गुस्सा करने से आपको कोई लाभ नहीं होगा। अगर हो सके तो कुछ दिनों के लिए इस मुद्दे को टाल दें या फिर प्यार से हल करने की कोशिश करें।
राशि सिंह फाइनेंस।
आर्थिक संभावनाएं सरकार संबंधित व्यापार के लिए बढ़ेंगी। आपके काम शांति से आगे बढ़ेंगे और आपकी आय बढ़ेगी। आज के दिन को ज्यादा से ज्यादा काम खत्म करने के लिए इस्तेमाल करें और देखें कि आपका बैंक अकाउंट किस तरीके से बढ़ता है।
राशि सिंह हेल्थ।
आज ग्रहों का आप पर सकारात्मक असर रहेगा। आज आप खुद में और अपने मूड में सुधार देखेंगे। आप मौके का फायदा उठाएं और कुछ व्यायाम करें ताकि आपको आने वाले समय में इसका लाभ हो।
राशि कन्या ओवरव्यू।
आज आपका सामाजिक जीवन बहुत सी गतिविधियों से भरा रहेगा। आप अपने दोस्तों के साथ खूब मजा करेंगे और साथ ही अपने काम में मिली सफलता का भी मजा लेंगे। इस समय का पूरा आनंद लें, क्योंकि बाद में आपको बहुत सी चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है।
राशि कन्या रोमांस।
आज आपको अपने फौलादी इरादों से अपने साथी के बारे में अवांछित विचारों को निकाल देना चाहिए। आपस में व्याप्त गलतफहमियों को मिटाने का भरसक प्रयत्न करें, जिससे आपसी प्रेम व समझदारी बढ़ सके।
राशि कन्या करियर।
आज अपने कार्यस्थल में गुस्से को काबू में रखें। आपके लिए काम करने वालों के साथ आपकी छोटी मोटी बहस हो सकती है, लेकिन आपको धैर्य से काम लेना होगा और सही प्रोफेशनल व्यवहार करना होगा। अगर आप शांति से काम लें तो समय के साथ ये झगड़े खुद ही निपट सकते हैं।
राशि कन्या फाइनेंस।
व्यवसाय के क्षेत्र में बन रहे नए संपर्कों से आपको फायदा पहुंचाने वाले नए मौके मिलेंगे। हालांकि इन्हें हासिल करने से पहले इसके दोनों पक्षों को ठीक से समझना बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको अपनी बौद्धिक क्षमता का इस्तेमाल पैसा कमाने के लिए भी करना चाहिए। इससे आपको अपना प्रोजेक्ट जल्दी पूरा करने में तो मदद मिलेगी ही, नए नए विचार भी दिमाग में आएंगे। आप अपने दृढ़ प्रयासों से अपने लक्ष्य को पा लेंगे और आपके सपने साकार होंगे। भविष्य की व्यावसायिक योजनाओं के लिए आपको पूरी प्लानिंग करके चलना चाहिए। इससे अपना आर्थिक लक्ष्य भी पा सकेंगे।
राशि कन्या हेल्थ।
ज्यादा तनाव में रहने वाले लोगों को सावधान रहने की आवश्यकता है। अगर आप ज्यादा वजह से परेश अगर आप ज्यादा वजन से परेशान हैं तो उसे भी कम करें, क्योंकि यही आपके लिए लाभदायी है। सिर्फ शाकाहारी खाना लें और नियमित व्यायाम करें। आपको लाभ होगा यदि आप साधना को अपने जीवन का नियमित स्थान दें।
राशि तुला ओवरव्यू।
आज आपका मन अपने दोस्तों के साथ खूब मौज मस्ती करने का होगा। आजकल आपके रिश्तों में सुधार आ रहा है, जिससे आपको बहुत खुशी मिल रही है। आज आप ज्यादा से ज्यादा समय अपने परिजनों या मित्रों के साथ बिताएं और अपने जीवन का मजा लें।
राशि तुला रोमांस।
आपको चाहिए कि आप आकर्षक व्यक्तित्व वाले अपने साथी को अपने वश में कर सकें। जिंदगी का मजा लेने के लिए आपको चाहिए कि आप किसी शांत एवं प्राकृतिक रूप से भरपूर किसी रोमांटिक स्थान पर जाएं, जहां आपको कोई तंग न करे। इस प्रकार आप एक दूसरे को भली प्रकार जान सकेंगे। इस प्रकार बाहर जाने से न केवल आपकी बोरियत दूर होगी, वरन जिंदगी के नए आयाम भी मिलेंगे।
राशि तुला करियर।
आज आप अपने ऊपर काम का बोझ महसूस करेंगे। चाहे आप कितने भी थके हुए क्यों न हो, हर बॉल को हवा में ही रखने की कोशिश करें। इस समय जो आप अतिरिक्त काम कर रहे हैं वो भविष्य के लिए आपका निवेश है, जिससे कि आने वाले समय में आपको लाभ मिलेगा।
राशि तुला फाइनेंस।
अगर आप अपने कार्यक्षेत्र और आर्थिक क्षेत्र में अपनी स्थिति मजबूत करना चाहते हैं तो यह बहुत जरूरी है कि आप रचनात्मक और अपने मिजाज के लोगों के साथ साझेदारी करके चलें। इससे आपको अपनी योग्यता साबित करने का भी मौका मिलेगा।
आपके हित में है कि आप नित नई आ रही तकनीक की जानकारी रखें। इस तरह आप जमाने के साथ कदम से कदम मिलाकर तो चलेंगे ही, आप अपनी क्षमता भी साबित कर पाएंगे। यह सही समय है कि आप अपनी रचनात्मक ऊर्जा को अपना आर्थिक लक्ष्य पाने की तरफ लगाएं। समय को अपने पक्ष में करने का सबसे बढ़िया रास्ता है अपनी ऊर्जा को सकारात्मक दिशा में लगाना।
राशि तुला हेल्थ।
आज आपको थोड़ी सावधानी बरतने की आवश्यकता है जिससे आप अच्छा स्वास्थ्य कायम रख सकें। अपने आप को विवादास्पद स्थितियों से दूर रखें ताकि आप किसी मानसिक उलझन में न पड़ें। आप उन कामों से दूर रहें जिनसे आपका मूड खराब हो सकता है। सिर्फ खाने के लिए न खाएं, बल्कि आपको इसमें सावधानी भी बरतने की आवश्यकता है। ध्यान रखें कि पौष्टिक भोजन ही आपको स्वस्थ रखने में सहायक होगा।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
किसी वृद्ध व्यक्ति से आपके रिश्ते में खटास आ सकती है। अगर आप किसी बड़े झगड़े में फंसे हैं तो उसे अब हमेशा के लिए सुलझा दीजिए। अपनी जबान पर नियंत्रण रखें, वरना अपने कटु शब्दों को लेकर आपको बाद में पछताना पड़ सकता है।
राशि वृश्चिक रोमांस।
आज आपके प्यार में डूबे रहने का दिन है। पार्टनर आपको बार बार छेड़ेगा। आप दोनों दिन भर आनंद करेंगे। आपको लगेगा कि दोनों के पास एक दूसरे के लिए समय और ऊर्जा है।
राशि वृश्चिक करियर।
आज आपको इस बात की खुशी होगी कि आपकी मेहनत के कारण आप अपने काम में सफल हो सके हैं। आपके साथी भी इस बात से खुश होंगे कि आप अपने काम व सफलता का मजा ले रहे हैं। अच्छे समय का पूरा लाभ उठाने की कोशिश करें।
राशि वृश्चिक फाइनेंस।
आज खर्च तो ज्यादा है, लेकिन पैसे की आवक उतनी नहीं दिख रही जितनी आप उम्मीद कर रहे थे। इसलिए अपने बजट का लेखा जोखा एक बार फिर से कर लें, क्योंकि आपकी ऊपरी आमदनी का जो एक स्रोत है वह भी बंद होने की आशंका है। लेकिन चिंता में मत पड़िए, दूसरे खर्चे कम करके उसकी भरपाई की जा सकती है।
राशि वृश्चिक हेल्थ।
बहुत दिनों से स्वास्थ्य खराब होने के कारण आज आप अच्छा महसूस करेंगे। कम तनाव होने से ब्लड प्रेशर भी कम रहेगा, इससे आपकी सेहत को फायदा होगा। आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। ग्रहों की स्थिति भी आपको स्वस्थ रखने में मदद कर रही है। आप व्यायाम करना शुरू करें ताकि आपकी सेहत लंबे समय तक बरकरार रहे।
राशि धनु ओवरव्यू।
आज आपके और आपके दोस्त के बीच मधुर रिश्ता आपको खुशी देगा। किसी गलतफहमी को हल करने के आपके प्रयास रंग लाएंगे। ये समय अपनी पुरानी यादों को ताजा करके उनका मजा लेने का है। एक साथ बिताए गए इस समय का आपको पूरा मजा लेना चाहिए।
राशि धनु रोमांस।
आज अपने प्रेमी के साथ छुट्टी पर जाने के बारे में विचार करें। प्रेमियों के लिए उत्तर दिशा में प्रस्थान करना सबसे सही है। यदि आप छुट्टियों पर विचार कर रहे हैं तो इसी दिशा में जाएं। इस रोमांटिक छुट्टी का आनंद उठाइए।
राशि धनु करियर।
आज आप बहुत व्यस्त रहेंगे। पूरे दिन आप मीटिंग में ही घिरे रहेंगे। अगर आप अपनी सभी जिम्मेदारियों को सही से पूरा कर पाए तो आपके बॉस व साथियों पर आपका बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा। अगर आप पूरी मेहनत से काम करें तो आप देखेंगे कि सब कुछ आपके हक में ही रहेगा।
राशि धनु फाइनेंस।
आपके व्यापार में आने वाले इस कठिन समय से निपटने के लिए आपको सबसे पहले समय निकालकर बैठना होगा व सही योजना बनानी होगी। इस विषय में चिंता ना करें। आपकी कुशलता व गुणवत्ता के चलते आप कठिन से कठिन समय में भी पार पा लेंगे। ऐसा तो कभी भी नहीं होता है कि हमेशा ही अच्छा समय चलता रहे। ये कठिन समय भी जल्दी से निकल जाएगा। आपको सही समय पर सही निर्णय लेने की आवश्यकता है।
राशि धनु हेल्थ।
अच्छी सेहत के लिए आज आपको सावधानी बरतने की जरूरत है। ध्यान रहे, आप किसी भी लड़ाई में ना फंसें, उससे आपको मानसिक परेशानी हो सकती है। ध्यान रहे, आप पौष्टिक और सुरक्षित खाना ही खाएं।
राशि मकर ओवरव्यू।
आज आप अपना मन प्रार्थना और ध्यान में लगाएं और अपने भीतर शांति ढूंढने की कोशिश करें। आप अपनी अंतरात्मा की राह पर चलना चाहते हैं। बाहरी दुनिया से रिश्ता तोड़कर खुद से रिश्ता जोड़ने का ये बहुत अच्छा मौका है।
राशि मकर रोमांस।
सितारे आज आपकी जिंदगी में कुछ हैरत अंगेज चीजें ला सकते हैं। मौके का लाभ लें। अपने पार्टनर से खुलकर प्यार जताएं। आपको भी वैसा ही प्यार मिलेगा। आज का दिन आपकी जिंदगी में बड़ा मोड़ लाएगा।
राशि मकर करियर।
सहकर्मियों के सहयोग से आप अपनी ऊर्जा को सकारात्मक दिशा में लगा सकेंगे, लेकिन आपके लिए जरूरी है कि आप सही रणनीतियां बनाएं और उनको प्रयोग में लाएं। अपने सहकर्मियों के साथ मिलकर काम करें, लेकिन ध्यान रहे कि आपके काम का श्रेय आपको ही मिले। अगर आप अपने साथियों की मदद करेंगे तो आप पाएंगे कि वो भी आपकी मदद कर रहे हैं।
राशि मकर फाइनेंस।
आज अपनी आय को बढ़ाने के लिए सारे विकल्पों की तलाश करें। यह सोचें कि आप अपनी योग्यता व समय का पैसा कमाने में कितना बढ़िया उपयोग कर सकते हैं। कोई ऐसा व्यवसाय शुरू कर सकते हैं जो आप घर से बाहर रहकर भी संभाल सकें। व्यवसाय शुरू करने के अपने सभी विकल्पों पर गंभीरता से विचार कीजिए, क्योंकि अगर आपने ये शुरू किया तो इसमें सफलता मिलना तय है।
राशि मकर हेल्थ।
आज त्वचा संबंधी बीमारियों में आराम होगा, परंतु साथ ही ध्यान भी दें। सूरज से बचकर रहें, ये हानिकारक हो सकता है। खान पान में सावधानी बरतें, वरना आपकी त्वचा को नुकसान पहुंच सकता है।
राशि कुंभ ओवरव्यू।
आज आप किसी शांत जगह पर आत्मचिंतन करें। आप लंबे समय से बहुत कड़ी मेहनत कर रहे हैं। ये ब्रेक आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आत्मचिंतन से आप खुद को नकारात्मकता से दूर रख पाएंगे।
राशि कुंभ रोमांस।
आज कोई व्यक्ति आपकी जिंदगी में खुशी और उत्साह लाएगा। ये अनुभव तब होगा जब आप उससे एकाएक मिलेंगे, उसके साथ प्यार और भावनाएं खुलकर बांटेंगे।
राशि कुंभ करियर।
आज का दिन अपना पूरा जोर लगाकर अधिकारियों को प्रसन्न करने का है। यदि इस समय पदोन्नति का काम चल रहा है और आप कड़ी मेहनत कर रहे हैं, तब निश्चय ही अच्छे परिणाम मिलेंगे।
राशि कुंभ फाइनेंस।
आज के दिन आप अपने आप को विलासिता में डुबोना चाहेंगे। हो सकता है कोई गहने खरीदना चाहें या फिर कुछ इससे भी अधिक। आप अपने आप को इस प्रकार के सुख अवश्य दे सकते हैं, परंतु इसमें भी अपने बैंक खाते की दशा का विचार अवश्य करें। आप काफी प्रयोगवादी हैं, लेकिन इस संतुलन को बनाए रखें।
राशि कुंभ हेल्थ।
हाल ही में आपको दर्द और बुखार से गुजरना पड़ा होगा, परंतु अब आप बेहतर महसूस करेंगे। आप आराम करें और खुद को आने वाले समय के लिए तैयार करें। जीवन शैली में कोई भी बदलाव स्वास्थ्य विकार ला सकता है। आप मूड ठीक रखें तो आपका स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा।
राशि मीन ओवरव्यू।
आज आपका मन करेगा कि आप कहीं बाहर जाएं और लोगों से मिलें। आज आप अपनी जिंदगी को लेकर कुछ तनाव में हैं। आप अपने दोस्तों के साथ कहीं बाहर घूमने क्यों नहीं चले जाते? अगर आज आप किसी सामाजिक समारोह में जा रहे हैं तो वहां आपको बहुत से लोगों से मिलने का मौका मिलेगा।
राशि मीन रोमांस।
अपने प्रेम प्रसंग बढ़ाने के लिए अपने साथी को संदेश भेजें। इससे आपका साथी इस संबंध को बनाए रखने व आगे चलने की आपकी इच्छा के बारे में जानेगा। आप जो कहें वो सच्चा व उत्तेजना भरा हो, मगर साथ ही साथ अपने साथी को ये जताएं कि आप कितने सच्चे व उत्सुक हैं। कुछ भी सिर्फ इसलिए न कहें कि आपका प्रेमी उसे सुनने का इच्छुक है।
राशि मीन करियर।
आज का दिन आपको बहुत अच्छे से बिताना है, क्योंकि पदोन्नति यदि लंबे समय से नहीं हुई है तो ये उसका अंतिम चरण हो सकता है। अपने अधिकारियों को किसी प्रकार का नकारात्मक कारण न दें। अपनी उत्पादकता से उन्हें प्रसन्न करें।
राशि मीन फाइनेंस।
आज आपके लिए फायदे का दिन है। आपको लगेगा कि आज आपकी सभी व्यावसायिक योजनाएं काम कर रही हैं। आज किसी नए काम का जोखिम ले सकते हैं। आप इसके लिए किसी से सलाह लेने की सोच रहे हैं तो पहले निश्चिंत हो जाइए कि जिससे सलाह ले रहे हैं वह इस काम के लिए एकदम ठीक है या नहीं।
राशि मीन हेल्थ।
योग विशेषज्ञ द्वारा दिए गए बहुमूल्य टिप्स आपके लिए लाभकारी सिद्ध होंगे। ध्यान रहे, आप कुछ समय निकालकर आराम जरूर करें। आराम करते समय आप तनाव को अपने कंधों से निकाल फेंकें और इस समय आप अपने विचारों को भटकने न दें। ऐसा नियमित करने से आपको आराम मिलेगा और ऊर्जा भी बढ़ेगी।